इंडियन टीजी न्यूज देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवार्ट जब यहां रेलवे लाइन नहीं थी तब भी जटेरा बाबा भक्तों की मनों का मनाई पूरी करते थे और भक्तों का यहां ताता लगा रहता था आज भी जब सब सुविधाएं हैं तब भी भक्तें यहां काफी संख्या में आते हैं जटेरा बाबा का प्रताप इतना तेज है कि जब भी कोई भी ट्रेन यहां से गुजरती है तो उसका चौलक बाबा को सलामी स्वरूप हौन बजा कर निकलता है सफ़र सुरक्षित हो और किसी भी प्रकार की विग्न बाधना आए इसके लिए चौलक हर संभव प्रयास करते हैं और यही वज़ा है कि हट्रेन का चौलक बाबा को सलामी देते हुए यहां से निकलता है लोगों की आस्ता का प्रमुक केंवर व्यार्मा नदी में टापू पर बना जटेरा बाबाधाम कई शमत कारों से भरा है साल 2005 में व्यार्मा नदी में आई भीशन बाड में सब कुछ टूप गया था टापू और मंदेर सब कुछ नदी में समा गया था यहां तक की रेलवे ट्रैक पर पानी भरा होने के कारण रेल यातायात कुछ समय के लिए प्रभावित हुई थी लेकिन जब नदी का जुलस्तर कम हुआ टापू बाहर आया तो लोग चकित रह गए क्योंकि मंदिर जियों कत्यों खड़ा हुआ था तो वहीं मंदिर के पास सूखा पड़ा विशाल पेड जियों कत्यों अपने स्थान पर खड़ा रहा और नदी का बहाव भी उसे हिला नहीं पाया और इसी वक्त जटेरा बाबा का चमतकार बताते हैं गाम के बुजर्ग बताते हैं कि ब्रिटिश राशनकाल में जब यहां से रेलवे ट्रैक डाला गया उसके पहले ही नदी के बीचों बीच जटेरा बाबा का सिद्धस्थान बना हुआ था और लोग बड़ी आस्था और विश्वास के साथ यहां पर माथा टेकने आते थे बारिश के मोसम में छोड़कर बाकी महीनों में यहां भक्तों के द्वारा भंडारे भी कराया जवाते थे साथी ग्रामिडों के द्वारा भागवत कथा का आयोजन भी लगतार करवाया जाता था खास बात ये है कि हर साल वेलवे प्रशासन के द्वारा भी विशाल भंडारे का आयोजन यहाँ पर करवाया जाता है जिसमें घटेरा सहित जबेरा ब्लोक के सैक्रो ग्रामों के ग्रामेड जुशाल भंडारे में शामिल होकर धर्मलाब अरजित करते हैं इंडियन टीवी न्यूज के लिए रानु जावेद खान की रिपॉर्ट